Hello engineers, this is Robotics Kanti. तो आज आपके लाए हैं बहुत ही बढ़िया एक गैजेट जो होगा आपके जो चश्मा है, चश्मा पे हम लोग जो कि सेंसर को लगाएंगे और एक सेंसर लगेगा दरवाजे पे। तो हम लोग जब भी दरवाजा ओपन करेंगे तो सिर्फ चश्मा पे जो Circuit है इसको सिर्फ दबाएंगे और ऑटोमेटिकली दरवाजा ओपन हो जाएगा। ये एक जो कि बेहतरीन पासवर्ड से आप लोग इसको आसानी से बना सकते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये दो माइक्रो कंट्रोलर के जरिए हमने बनाया है। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से ये प्रोजेक्ट हम लोग आसानी से घर पे बना सकते हैं। ये video
Robotics Kanti.
This video sponsored by LTM.com। यहाँ पे आप लोग आसानी से Schematic बना सकते हैं, PCB design कर सकते हैं, किसी भी प्रकार के गड़बड़ फाइल, बोम फाइल, ये सब कुछ आसानी से क्रिएट कर सकते हैं इस software पे। इस software के ट्रायल के लिए नीचे दिया हुआ लिंक पे क्लिक करें।
ATtiny 85 microcontroller को प्रोग्रामिंग करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को एक आर्डिनो नैनो लेना होगा। आप कोई भी आर्डिनो ले सकते हैं, सिर्फ इसका पिन डायग्राम को कनेक्ट करना होगा ठीक से। डिजिटल पिन 10 नंबर का कॉमन नाम है SS, उसके बाद डिजिटल पिन 11 नंबर का है मौसी, और डिजिटल पिन 12 नंबर का नाम है मीसो, और वैसे ही डिजिटल पिन 13 नंबर का नाम है SCK। इस तरह ATtiny 85 का कॉमन नाम है। यहाँ पे 8 नंबर जो है वो BCC, 7 number है SCK, 6 number है मीसो और 5 नंबर है मौसी। और इस तरफ हम लोग देख सकते हैं ग्राउंड और SS। तो इन पिनों को एक साथ कनेक्शन करना होगा, लेकिन इससे पहले हम लोगों को आर्डिनो के अंदर एक प्रोग्राम डालना होगा, इसके बाद ATtiny पे कनेक्शन करना होगा।
तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये Circuit कंप्लीट हो गया है। तो ये एक्चुअली रिसीवर Circuit है। इस पर देखिए एक सेंसर लगा है जो कि IR sensor है, और इस पर एक माइक्रोकंट्रोलर लगाया है और एक रिले और कुछ कंपोनेंट के जरिए ये काम करेगा। तो रिले के जरिए हम लोग 12 वोल्ट को ऑपरेटिंग कर सकेंगे, जो कि दरवाजा का जो लॉक है वो लॉकर को हम लोग रिले के मदद से हम लोग काम करेंगे। तो अभी हम लोग इसको काम करने के लिए जो रिमोट है, मतलब जो सेंसर है हम लोग जो चश्मा पे लगाएंगे वो सेंसर अभी हम लोग बनाएंगे। बनाने के बाद हम लोग इसको टेस्ट करेंगे। तो अभी देखिए ये जो सेंसर है जो हम लोग चश्मा पे लगाएंगे ये हमने बना दिया है। इसके पीछे एक छोटा सा बैटरी हमने लगाया है ताकि ये काम करना लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक पुश बटन है और एक 1885 का माइक्रो कंट्रोलर है। तो और इस पर हमने 4 IR sensor लगाया है ताकि आसानी से बहुत दूर से काम करे। तो ये जो IR जो कि सेंसर है इसको हम लोग यहाँ पे फिट करेंगे। आप चाहे तो एक सेंसर भी इस पे फिट कर सकते हैं। तो अभी हम लोग इसको चश्मा पे लगाएंगे, इस प्रकार से यहाँ पे लगाएंगे। लगाने के बाद हम लोग इसको ऑपरेटिंग करेंगे। तो चलिए अभी इसको टेस्ट करके देखते हैं। तो अभी देखिए ये हमने प्रोजेक्ट को बना दिया है। इसको हम लोग टेस्ट करेंगे, दरवाजे पे लगा के टेस्ट करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग यहाँ पे पहले टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जो आप जो कि IR sensor आप देख रहे हैं, इसको मैंने फिट किया है। तो यहाँ पे एक बटन है, बटन को दबाएंगे तो ये लॉक खुल जाएगा। तो अभी आपको दिखाते हैं, इसको पावर देते हैं पहले। तो अभी देखिए पावर आ गया है इसमें। तो जब भी इसको दबाएंगे तो देखिएगा ये लॉक खुल जाएगा। तो देखा आपने, इसको दबाने पर ये दरवाजा ओपन कर सकते हैं, ये door lock खुल जाता है। फिर से दबाते हैं तो ये बहुत ही इजी से हमने इसको बनाया है। तो अभी हम लोग इसको दरवाजे पे फिट करेंगे। फिट करने के बाद इसको हम लोग टेस्ट करेंगे। और ये जो डिवाइस आप देख रहे हैं हाथ में, इसको हम लोग चश्मा पे फिट करेंगे एक साइड पे। फिट करने के बाद ये आसानी से काम करेगा।
तो अभी आप लोग देख सकते हैं मैंने Circuit को अभी यहाँ पे फिट कर दिया है और सेंसर जो है वो यहाँ पे हमने लगा दिया है, जो कि चश्मा पे आप आसानी से लगा सकते हैं। बहुत ही छोटा है सेंसर और छोटा एक बैटरी हमने इस पे फिट किया है। तो IR जो सेंडर है इसके मदद से हम लोग जो प्रोग्रामिंग सेंड करेंगे, यहाँ पे IR receiver है, तो ये रिसीव करके यहाँ पे एक माइक्रो कंट्रोलर है, वो प्रोग्रामिंग को रीड करेगा, करने के बाद door lock को ओपन करेगा। तो मैंने इस पर दरवाजे पे अभी फिट किया है। तो जब भी इस बटन को दबाएंगे तो ये दरवाजा ओपन हो जाएगा। तो अभी आपको डेमो दिखाते हैं। तो देखिए दरवाजा ओपन हो गया है। तो ये आप दरवाजे को ओपन कर सकते हैं इस तरह। तो ये जो डिवाइस है ये बहुत ही दूर से काम करता है, ठीक है, रिमोट जैसा काम कर रहा है, बिल्कुल सेम टू सेम वही इस तरह काम करता है। तो आप करीबन जो कि 30 मीटर दूर से आप इसका ऑपरेटिंग कर सकते हैं। अगर बैटरी का चार्ज फुल चार्ज होगा तो ही काम करेगा। तो जब भी इस पे फिर से दबाते हैं, आपको दिखाते हैं, तो देखिए दरवाजा ओपन हो गया है। तो ये एक टाइमिंग मैंने फिट कर दिया है, दरवाजा को ओपन करके जो बंद हो जाएगा। आप टाइमिंग बढ़ा भी सकते हैं या घटा भी सकते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये बहुत ही बढ़िया एक प्रोजेक्ट है। तो देखा आपने किस प्रकार से आसानी से एक सेंसर हम लोग बना सकते हैं, वो भी चश्मा में फिट कर सकते हैं और इसी के जरिए हम लोग दरवाजा को ओपन कर सकते हैं। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों, बाय।